का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS education news में। तो दोस्तों, इस वक्त की बड़ी अपडेट राजस्थान के राज्य से निकल के आ रही है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप राजस्थान में निवास करते हैं तो ये आपके लिए सबसे बड़ी खबर, कोरोना अपडेट दोस्तों, नई गाइडलाइंस के साथ वक्त अपने आप को दोहराता जरूर है। जी हाँ दोस्तों, पिछले साल बाईस मार्च को एक दिन का वहाँ पर लॉकडाउन लगाया गया था, जनता कर्फ्यू। उसी तरीके की कंडीशंस यहाँ पर राजस्थान में भी उसी तरीके की जो सख्ती है वो यहाँ पर बरती जाएगी कल से। तो ये बड़ा अपडेट है इस वक्त का। दोस्तों, राजस्थान में कोरोना को लेकर के नई गाइडलाइंस आ चुकी हैं। जी हां दोस्तों, ये देखिए आठ शहरों में लगाया गया है नाइट कर्फ्यू। तो जो राजस्थान के जो आठ शहर हैं उनमें रात्रि का जो कर्फ्यू है वो जारी रहेगा। पहले ये कंडीशंस हटा दी गई थी कुछ महीनों पहले, लेकिन अब फिर से नाइट कर्फ्यू राजस्थान के आठ शहरों में लागू रहने वाला है। वो शहर हैं जयपुर, अजमेर, भीलवाड़ा, जोधपुर, कोटा, उदयपुर, सागवाड़ा और कुशलगढ़ जो कस्बे हैं इनमें भी ये जारी रहेगा। ग्यारह से लेके पाँच बजे तक कर्फ्यू रहने वाला है। ग्यारह से लेके पाँच बजे तक जो गतिविधियां हैं, मानवीय गतिविधियां, वो यहाँ पर नहीं होंगी। तो ये आठ जगह पर नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा। ये सबसे बड़ी अपडेट। दूसरा अपडेट इसी वीडियो के अंतर्गत दोस्तों, शहरी क्षेत्रों में रात दस बजे से बाजार बंद रहेंगे। वैसे भी बंद होते हैं, लेकिन जो देर रात तक बाजार खुलता था वो अब बंद रहेगा। दस बजे बाद दुकानें बंद मिलेंगी। आठ शहरों में नाइट कर्फ्यू या बाहर के यात्रियों के लिए आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट अनिवार्य है। जो बाहर से आएंगे, पहले कुछ स्टेट से आने वालों के लिए, जैसे महाराष्ट्र, इस तरीके से आने वालों के लिए आरटीपीसीआर टेस्ट अनिवार्य था, लेकिन अब सबके लिए, किसी भी स्टेट से आप राजस्थान में मूवमेंट कर रहे हैं तो आपको आरटीपीसीआर टेस्ट की नेगेटिव रिपोर्ट देना अनिवार्य होगी। यह मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का बड़ा फैसला है। यहाँ पर देखिए, राज्य के सभी नगरीय निकायों में बाईस मार्च से रात्रि दस बजे के बाद बाजार बंद रहेंगे। शहरी क्षेत्रों में भी दस बजे के बाद से बाजारों को बंद रखा जाएगा। कोरोना संक्रमण को देखते हुए बड़ा फैसला, राज्य के आठ शहरों में रात्रि ग्यारह से पाँच बजे तक नाइट कर्फ्यू रहेगा। अजमेर, भीलवाड़ा, ये जगह मैं बता ही चुका हूँ आपको, ये जिले हैं, दो कस्बे हैं जिनमें नाइट कर्फ्यू रहेगा। नाइट कर्फ्यू की बाध्यता उन फैक्ट्रियों पर लागू नहीं होगी जिनमें निरंतर उत्पादन होता है और रात्रिकालीन शिफ्ट की व्यवस्था है। आईटी कंपनियां, रेस्टोरेंट, केमिस्ट शॉप, अनिवार्य और आपातकालीन सेवाएं, संबंधित कार्यालय, विवाह संबंधी समारोह, चिकित्सा संस्थान, बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन एवं एयरपोर्ट से आने जाने वाले यात्री, परिवहन करने वाले वाहन और लोडिंग अनलोडिंग के लिए व्यक्ति नाइट कर्फ्यू की व्यवस्था से मुक्त रहेंगे। यानी कि जिनका जो मूवमेंट है, जरूरी सेवाएं हैं उनके, और airport, railway station, bus stand जाने वाले यात्री, ये इन पे ये नाइट कर्फ्यू की व्यवस्था से मुक्त रहेंगे। देखिए यहाँ पर दोस्तों, पच्चीस मार्च से, देखिए होली का वक्त है, पच्चीस मार्च से राजस्थान से बाहर आने वाले सभी यात्रियों के लिए कोरोना रिपोर्ट अनिवार्य होगी। बहत्तर घंटे के भीतर आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट अनिवार्य होगी। पूर्व में केरल, महाराष्ट्र, गुजरात, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश के लिए इसकी अनिवार्य था अनिवार्यता थी, अब सभी राज्यों के लिए इसे अनिवार्य किया गया है। एयरपोर्ट, बस स्टैंड तथा रेलवे स्टेशन पर यात्रियों की जांच भी की जाएगी। फिर से ये जांच की जाएगी। देखिए अब आरटीपीसीआर जो टेस्ट है निगेटिव रिपोर्ट देनी होगी। किसी भी स्टेट से अगर आप राजस्थान में आ रहे हैं तो ये निगेटिव रिपोर्ट आपको पेश करनी ही होगी। पहले ऐसी बाध्यता सिर्फ कुछ राज्यों के लिए थी, लेकिन अब सभी राज्यों से आने के लिए ये रिपोर्ट अनिवार्य की जाएगी। बड़ा फैसला मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का। और दोस्तों, जो यात्री निगेटिव रिपोर्ट के बिना आएंगे उन्हें पंद्रह दिन के लिए क्वारंटीन रहना होगा। सभी जिला कलेक्टर्स को इसमें बाबत संस्थागत क्वारंटीन की व्यवस्था को पुनः प्रारंभ किया जाएगा। कार्यालय में कार्मिकों की कार्य की आवश्यकता अनुसार ही कार्मिक बुलाए जाएंगे। कंटेनमेंट जोन बनाने की व्यवस्था पुनः यहाँ पर लागू होगी। जहाँ भी पाँच से अधिक पॉजिटिव केस सामने आएंगे वहाँ उस क्लस्टर या अपार्टमेंट को कंटेनमेंट जोन घोषित किया जाएगा और बीट कांस्टेबल की निगरानी में उसकी सख्ती से पालना करवाई जाएगी। कंटेनमेंट जोन फिर से बनाने की तैयारी यहाँ पे चल पड़ी है और ये घोषित कर दिया गया है सरकार की ओर से। 25 मार्च से राज्य से बाहर आने वाले यात्रियों के लिए आरटीपीसीआर टेस्ट अनिवार्य होगा, क्वारंटीन भी रहना होगा। ये देखिए सब के सब फैसले आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर। और देखिए प्राथमिक स्कूल आगामी आदेश तक बंद रहेंगे, एक से लेकर पाँच तक की स्कूल यहाँ पर बंद रहेंगी। ऊपर की कक्षा और कॉलेजों में जो व्यवस्था है, शैक्षणिक गतिविधियां संचालित रहेंगी। पचास प्रतिशत से अधिक विद्यार्थी नहीं हो सकेंगे। विवाह समारोह में, शादी ब्याह में फिर से दो सौ व्यक्तियों की अनुमति, अंतिम संस्कार में बीस व्यक्तियों को अनुमत किया जाएगा। विवाह की सूचना यहाँ पर आपको देनी होगी, उपखंड अधिकारी को, एसडीएम को ईमेल के माध्यम से देनी होगी। ठीक है, प्रशासन के मांगने पर विवाह समारोह से संबंधित वीडियोग्राफी भी उपलब्ध करानी होगी। तो ये बड़ा अपडेट है दोस्तों। अधिकतम जो है एक लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में खुले स्थानों पर होने वाले सामाजिक, राजनीतिक, खेल, मनोरंजन, शैक्षणिक, सांस्कृतिक, धार्मिक और सार्वजनिक कार्यक्रमों में अधिकतम दो सौ व्यक्तियों की सीलिंग रहेगी। धार्मिक स्थलों पर होने वाले उत्सवों, त्योहारों, मेलों आदि के संदर्भ में सीएम गहलोत की अपील कि प्रबंधन समितियां ऑनलाइन दर्शन की व्यवस्था कराएं, आमजन भी परिवार के सहित स्वयं के घर में दर्शन करें। तो ये कहना है दोस्तों, मेले और ये जो दर्शन हैं इनके बारे में, त्योहारों के बारे में कहा है इन्होंने। ठीक है, तो ये बड़ा फैसला है। ऊपर की कक्षाएं संचालित रहेंगी। ये कुछ अपडेट्स थे आप लोगों के। नाइट कर्फ्यू आठ शहरों में, छः जिले और दो जगह पे लगाया गया है इसमें, और R T P C R test अनिवार्य रहेगा, नाइट कर्फ्यू भी लगा दिया गया है। तो ये चीज़ें हैं दोस्तों, बहुत बड़ा अपडेट है कोरोना को लेकर। एक बार फिर से सरकारें गंभीर। पिछले साल 22 मार्च को याद होगा आप लोगों को, एक दिन का केंद्र सरकार के द्वारा जनता कर्फ्यू लगाया गया था, लेकिन राजस्थान सरकार ने उसी दिन को फिर से दोहरा दिया है। कल से कुछ पाबंदियां, या यूं कहें कि कल से नाइट कर्फ्यू, काफ़ी सारी चीज़ों में बदलाव देखने को मिलेगा कोरोना को लेकर के। ये बड़ा अपडेट है दोस्तों। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोरोना की पल पल की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।